आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं पूर्वा त्रिवेदी। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय अप्रेंटिसशिप मेले का आयोजन कल देश भर में 200 से ज्यादा स्थानों पर लगेगा एक दिवसीय मेला। अमरनाथ यात्रा पर गए प्रदेश के यात्रियों के लिए जम्मू कश्मीर प्रशासन से संपर्क में हैं राज्य शासन के अधिकारी। प्रदेश में उत्साहपूर्वक मनाया जा रहा है ईद उल अजहा का त्योहार। परंपरागत श्रद्धा भाव से मनाई जा रही आषाढ़ी एकादशी। और वृद्धजनों के अधिकारों पर कल भोपाल में होगा राष्ट्रीय संगोष्ठी का आयोजन। अब समाचार विस्तार से। कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय कल प्रधानमंत्री राष्ट्रीय अप्रेंटिसशिप मेला आयोजित करेगा। अब तक एक लाख अट्ठासी हजार से ज्यादा लोगों ने इस प्रकार के मेलों में हिस्सा लिया है और मेले के माध्यम से अब तक सड़सठ हजार से ज्यादा अप्रेंटिसशिप अवसर उपलब्ध कराए गए हैं। इस एक दिवसीय मेले में छत्तीस क्षेत्रों और एक हजार से ज्यादा कंपनियों तथा पांच सौ विभिन्न प्रकार के उद्यम भाग लेंगे। मंत्रालय द्वारा दो सौ से ज्यादा स्थानों पर इस मेले का आयोजन किया जा रहा है। मेले में भाग लेने के लिए उम्मीदवारों के पास पांचवीं से बारहवीं पास तक का सर्टिफिकेट, कौशल प्रशिक्षण सर्टिफिकेट, आईटीआई डिप्लोमा या स्नातक डिग्री होना चाहिए। युवा और प्रशिक्षित उम्मीदवार 500 से ज्यादा विभिन्न उद्यमों में से किसी का चुनाव कर सकते हैं। इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य कंपनियों को अधिक से अधिक प्रशिक्षुओं को लेने के लिए प्रोत्साहित करना है। राज्य सरकार ने अमरनाथ यात्रा पर गए प्रदेश के यात्रियों के लिए हेल्पलाइन नंबर उपलब्ध कराया है, जिसका नंबर एक आठ एक है। प्रदेश के बाहर से जानकारी लेने के लिए शून्य सात पांच पांच दो पांच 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 आठ दो पर संपर्क किया जा सकता है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के निर्देश पर राज्य के गृह विभाग द्वारा कश्मीर सरकार के उच्च अधिकारियों अनंतनाग और पठानकोट के जिला प्रशासन से लगातार संपर्क स्थापित किया जा रहा है। अभी प्राप्त जानकारी के अनुसार मध्यप्रदेश से अमरनाथ यात्रा पर गए यात्री सुरक्षित स्थानों पर हैं। सागर से हमारे संवाददाता ने बताया कि अमरनाथ तीर्थ यात्रा करने गए तीर्थ यात्रियों से कलेक्टर दीपक आर्य ने उनकी कुशलता की जानकारी प्राप्त की। कलेक्टर ने उन्हें बताया कि उनकी हर संभव सहायता के प्रयास किए जा रहे हैं। कलेक्टर श्री आर्य ने अनंतनाग के कलेक्टर पीयूष सिंगला से सागर के तीर्थयात्रियों के संबंध में जानकारी ली एवं उनकी हर संभव मदद करवाने के लिए आग्रह किया। प्रदेश में आज ईद उल अजहा का त्योहार मनाया जा रहा है। इस मौके पर भोपाल के जामा मस्जिद, मोती मस्जिद सहित सौ स्थानों पर ईद की नमाज अता की गई। इस दौरान मुल्क की तरक्की, खुशहाली, अमन चैन और अच्छी बारिश के लिए सामूहिक दुआ की गई। सभी लोगों ने एक दूसरे से गले मिलकर ईद की मुबारकबाद दी। इससे पहले कल बोहरा समाज ने ईद मनाई। बोहरा समाज के लोगों ने गले मिलकर एक दूसरे को शुभकामनाएँ दी।
देवास, उमरिया, शहडोल और सतना सहित अन्य जिलों में भी ईद का त्योहार उत्साहपूर्वक मनाए जाने के समाचार मिले हैं। आज आषाढ़ी एकादशी भी है। इस पावन अवसर पर प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने शुभकामनाएँ दी हैं। उल्लेखनीय है कि श्री मोदी ने मन की बात कार्यक्रम की पिछली कड़ी का वीडियो भी साझा किया, जिसमें उन्होंने वारकरी परंपरा और पंढरपुर की दिव्यता की चर्चा की है। प्रधानमंत्री ने सबके लिए भगवान विट्ठल के आशीर्वाद की कामना की। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी प्रदेशवासियों को इस पर्व की बधाई दी है। आषाढ़ी एकादशी के मौके पर आज भोपाल में विभिन्न मराठी संस्थाओं द्वारा दिंडी यात्राओं का आयोजन किया गया। यह यात्रा 1100 क्वार्टर्स इलाके के श्री गणपति मंदिर से शाम साढ़े पांच बजे प्रारंभ हुई, जिसमें बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं ने भाग लिया। मध्य प्रदेश के श्योपुर से कोटा जा रही निजी बस आज इटावा के पास दुर्घटनाग्रस्त हुई। इनमें नौ लोग गंभीर रूप से घायल हो गए और 31 लोगों को हल्की चोट आई है। गंभीर रूप से घायलों को कोटा अस्पताल में भर्ती कराया गया है। अब समाचारों में वक्त है एक अंतराल का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है। मध्य प्रदेश मानव अधिकार आयोग द्वारा वृद्धजनों के अधिकार विषय पर राष्ट्रीय संगोष्ठी का आयोजन 11 जुलाई को भोपाल के प्रशासन अकादमी परिसर में किया जा रहा है। संगोष्ठी के मुख्य अतिथि राज्यपाल मंगूभाई पटेल होंगे। इसकी अध्यक्षता राष्ट्रीय मानव अधिकारी आयोग के अध्यक्ष अरुण मिश्रा करेंगे। यह जानकारी मध्य प्रदेश मानव अधिकार आयोग के सचिव शोभित जैन ने दी। उन्होंने बताया कि इस अवसर पर राष्ट्रीय मानव अधिकारी आयोग के सदस्य एम एम कुमार और राजीव सिंह, मध्य प्रदेश मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष नरेंद्र कुमार जैन सहित अन्य विशिष्ट अतिथि भी उपस्थित रहेंगे। सीएम राइज स्कूलों में खाली पड़े शिक्षकों के पद भरने के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इस बारे में लोक शिक्षण संचालनालय के आयुक्त ने बताया कि ऐसे नवनियुक्त शिक्षक जो पूर्व से चयनित सीएम राइज विद्यालयों में कभी पदस्थ नहीं रहे, वे अपनी पदस्थापना के लिए आगामी ग्यारह तेरह जुलाई तक विमर्श पोर्टल के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। अनारक्षित टिकट यात्रियों की सुविधा के लिए भोपाल रेल मंडल ने यूटीएस मोबाइल ऐप की सुविधा शुरू की है। यात्री अपने मोबाइल पर ऐप को डाउनलोड करके रेल यात्रा के लिए अनारक्षित टिकट बुक कर सकते हैं। इस ऐप से प्लेटफॉर्म का टिकट का सीजन टिकट भी लिया जा सकता है। ये ऐप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड किया जा सकता है।
प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में कल रात तेज बारिश हुई। राजधानी भोपाल में मध्य रात्रि के बाद से सुबह तक बारिश होती रही। होशंगाबाद जिले में भी कल शाम को तेज बारिश हुई। करीब एक घंटे की बारिश में शहर की सड़कें पानी से जलमग्न हो गईं। निचले इलाकों में पानी भर गया। भोपाल में भी बड़े तालाब के जलस्तर में वृद्धि हुई है और यह बढ़कर एक हजार छह सौ उनसठ फीट से अधिक हो गया है। वहीं मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे में प्रदेश के भोपाल, रायसेन, सीहोर, राजगढ़ सहित कुछ अन्य जिलों में तेज बारिश और अन्य जिलों में सामान्य वर्षा की संभावना जताई है। सतना जिले में अब तक 130.5 मिलीमीटर औसत वर्षा दर्ज की जा चुकी है। शहडोल जिले में बारिश का दौर जारी है। वहां अब तक 244 मिलीमीटर औसत बारिश हो चुकी है। जिले में कई नदी नाले उफान रहे हैं। बैतूल जिले की घोड़ा डोंगरी तहसील के सातलदेही गांव में कल तेज बारिश के बीच नदी पार कर रहे दो भाई, दो भाई बहन पानी के तेज प्रवाह में बह गए। इनमें से बहन को बचा लिया गया है, जबकि भाई की तलाश की जा रही है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। देवास जिले में नगरीय निकाय निर्वाचन में दूसरे चरण में नगर पालिका निगम देवास, नगर परिषद सोनकच्छ, पीपलरावा भौरासा एवं टोंक खुर्द में मतदान 13 जुलाई को सुबह सात बजे से शाम पांच बजे तक होगा। परिणामों की घोषणा 20 जुलाई को होगी। अनूपपुर जिले के जैतहरी थाना अंतर्गत बैहर घाट में यात्रियों से भरी बस पलट गई। इस घटना में कई यात्री घायल हो गए और यह बस राजेंद्र ग्राम से शहडोल जा रही थी। घायलों को जैतहरी और पुष्पराजगढ़ अस्पताल में भर्ती कराया गया है। नीमच जिले में आज सुबह भरभड़िया रोड पर एक बाइक खाई में जा गिरी, जिसमें दो युवकों की मौत मौके पर ही मौत हो गई। भोपाल के रानी कमलापति रेलवे स्टेशन से जबलपुर के बीच चलने वाली जनशताब्दी एक्सप्रेस ट्रेन में जल्द विस्टाडोम कोच जोड़ा जाएगा। इस कोच की खासियत इसकी कांच वाली छत है, जिससे बाहर का नजारा देखा जा सकेगा। इस कोच में बड़ी बड़ी कांच वाली खिड़कियां और 180 डिग्री तक घूमने वाली कुर्सियां भी हैं। और आगरमालवा में डेंगू, चिकनगुनिया तथा मलेरिया जैसी मौसमी बीमारियों के नियंत्रण किए जाने के लिए गतिविधियों के बारे में जिला स्तरीय कार्यशाला कल दोपहर एक बजे कलेक्टर सभा कक्ष में होगी। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय अप्रेंटिसशिप मेले का आयोजन कल, देश भर में 200 से ज्यादा स्थानों पर लगेगा एक दिवसीय मेला। अमरनाथ यात्रा पर गए प्रदेश के यात्रियों के लिए जम्मू कश्मीर प्रशासन में संपर्क में है राज्य शासन के अधिकारी। प्रदेश में उत्साहपूर्वक मनाया जा रहा है ईद उल अजहा का त्योहार, परंपरागत श्रद्धा भाव से मनाई जा रही है आषाढ़ी एकादशी। और वृद्धजनों के अधिकारों पर कल भोपाल में होगा राष्ट्रीय संगोष्ठी का आयोजन। इस बुलेटिन में बस इतना ही। अनुमति दीजिए, नमस्कार।